प्यारे बच्चों, rajasthan के अंदर जितनी महत्वपूर्ण झीलें हैं वो देखते हैं हम, लेकिन उससे पहले ये याद रखिए, rajasthan का जो उदयपुर है ना, इसी को झीलों का शहर कहा जाता है। चलिए झीलों की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहली झील जो याद रखनी है सांभर झील है। याद रखिए भारत की सबसे बड़ी इनलैंड Saltwater Lake है ये, मतलब भारत की सबसे बड़ी वो खारे पानी की झील है जो चारों ओर से ज़मीन से घिरी हुई हो। ये जयपुर के अंदर है। बड़े पैमाने पर नमक का उत्पादन यहाँ से होता है। याद रखिए ये रामसर वेटलैंड साइट भी है। इसके बाद दूसरी जो लेक है वो पिछोला लेक है। ये Artificial Lake है, उदयपुर के अंदर है ये। इसके बाद राजसमंद लेक, ये भी एक Artificial Lake है, राजसमंद डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि सेवनटीन्थ सेंचुरी में मेवाड़ के एक राजा थे महाराणा राज सिंह, उन्होंने इसे बनवाया था। इसके बाद एक लेक है नक्की लेक, इसको कहते हैं। नेचुरल और Artificial Lake का ये यूनिक कॉम्बिनेशन है। माउंट आबू जिले के अंदर है, अरावली पर्वत श्रेणी से ये घिरा हुआ है, तो इसी कारण से ये एक बहुत ही अच्छा हिल स्टेशन है, टूरिस्ट के लिए बहुत अट्रैक्शन का केंद्र है ये। नेक्स्ट है फतेह सागर लेक, ये उदयपुर के अंदर है, ये भी एक Artificial Lake है। 1678 ईस्वी में महाराणा जयसिंह के द्वारा ये बनवाया गया था। इसके बाद पुष्कर लेक अजमेर के अंदर है। इस पुष्कर लेक की खासियत ये है ना कि हर साल यहाँ मेला लगता है, हिंदू धर्म के लिए तो बहुत ही इम्पोर्टेंट ये लेक है। और ब्रह्मा जी का यहाँ पर एक मंदिर है। इम्पोर्टेंट चीज़ है ना कि पूरे विश्व में एकमात्र ब्रह्मा जी का टेम्पल है, वो कहाँ पर है? इस पुष्कर लेक के पास ही है। इसके बाद बालसमंद लेक जोधपुर के अंदर है ये, और ये भी एक Artificial Lake है। आना सागर लेक, ये भी एक Artificial Lake है, अजमेर के अंदर है। और लास्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक है ढेबर लेक, भारत की दूसरी सबसे बड़ी Artificial Lake यही है। पहली तो हम सब जानते हैं उत्तर प्रदेश में है गोविंद वल्लभ पंत सागर, और दूसरे नंबर पर ये ढेबर लेक है। इतनी लेक आपको rajasthan के अंदर याद रखनी है। Maharashtra के अंदर तीन important lakes हैं। पहली है लोनार लेक, बहुत इंपॉर्टेंट है। उल्का पिंड के पृथ्वी से टकराने के कारण इसका निर्माण हुआ है। Maharashtra में एक जिला है बुल्ढाना, उसी जिले में ये है। साल्ट और एल्कलाइन वाटर का ये मिश्रण है, तो हम कह सकते हैं ये Crater Lake का एक एग्जाम्पल है। इसके बाद शिवसागर लेक Artificial Lake है, ये सतारा जिले के अंदर है। कोयना नदी के ऊपर एक डैम बना हुआ है, इस डैम का नाम भी कोयना डैम है, उसी के कारण इसका निर्माण हुआ है।
और तीसरी है सलीम अली लेक, Maharashtra के औरंगाबाद में है। मुग़ल काल में इसका निर्माण हुआ था और मुग़ल काल में इसी लेक को खिजरी तालाब कहा जाता था। गुजरात के अंदर तीन important lakes हैं जो याद रखनी है। पहली है नल सरोवर लेक, जो अहमदाबाद ज़िले के अंदर है। 1969 में इसे बर्ड सेंचुरी घोषित किया गया था भारत सरकार के द्वारा। इससे भी इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ये एक रामसर वेटलैंड साइट है। दूसरी लेक जो आपको याद रखनी है, हमीरसर लेक, Artificial Lake है, गुजरात के भुज के अंदर है। गुजरात के एक शासक हुआ करते थे राव हमीर, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है। और लास्ट में कंकरिया लेक, ये भी एक Artificial Lake है, अहमदाबाद ज़िले के अंदर है। चौदह सौ इक्यावन में कुतुबुद्दीन अहमद शाह सेकंड के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। तो ये तीन important लेक है गुजरात में जो आपको याद रखनी है। मध्य प्रदेश में दो important lakes हैं। पहली है इंदिरा सागर लेक, नर्मदा नदी के ऊपर एक डैम बना हुआ है इंदिरा सागर डैम। उसी डैम के कारण इस रिजर्वॉयर का निर्माण हुआ है जिसे इंदिरा सागर रिजर्वॉयर या इंदिरा सागर लेक कहा जाता है। मध्य प्रदेश के खांडवा डिस्ट्रिक्ट के अंदर है ये। इसके बाद भोजताल लेक, ये एक Artificial Lake है, मध्य प्रदेश के भोपाल में है। परमार वंश के एक राजा थे राजा भोज, उन्हीं के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। बिहार की जो सबसे इंपॉर्टेंट लेक है कांवर लेक, ये एक ऑक्सबो लेक का एग्जाम्पल है। एशिया की लार्जेस्ट ऑक्सबो लेक है या कहा जाए गोखुर लेक है। बूढ़ी गंडक नदी की मियंडरिंग के कारण इसका निर्माण हुआ है। बिहार के बेगूसराय जिले के अंदर है। ये एक रामसर साइट है। इसके अलावा ये एक बर्ड सेंचुरी है। उड़ीसा के अंदर भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का लेक है। एक भारत की सबसे बड़ी जो खारे पानी की झील है वो चिल्का झील है। यह एक लैगून झील है, उड़ीसा के अंदर ये पाई जाती है। ये एक रामसर साइट भी है। 1981 में इसको रामसर साइट में घोषित किया गया था। इसका जो मैक्सिमम सरफेस एरिया है ना वो 1100 किलोमीटर स्क्वायर तक जाता है जब पूरा पानी इसमें भर जाता है। हमारी इंडियन नेवी का ट्रेनिंग सेंटर भी यहाँ पर है। और याद रखिए यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी घोषित किया गया है ये चिल्का लेक को। इसके अलावा ये ब्रैकिश वाटर लेक भी है, मतलब ऐसी लेक है इसमें ज़्यादातर तो खारा पानी है लेकिन कुछ मीठा पानी भी है इसमें, मतलब कुछ ताज़ा पानी भी है जो मुख्य तौर पर दो नदियों के द्वारा लाया जाता है, एक दाया नदी और एक भार्गवी नदी।
प्यारे बच्चों, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का कोर्स लॉन्च हो चुका है application पर 27 जनवरी से। पूरी एनिमेशन वाली क्लासेस होंगी, एक दो वीडियो डेमो के लिए उपलब्ध है, आप जाकर देख सकते हैं। SHRI ADDA application का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। किसी भी प्रकार की हेल्प के लिए हमारा ये व्हाट्सअप नंबर, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। यकीन मानिए एफर्टलेस तरीके से आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। आपको ऐसा लगेगा कि भैया ये मूवी देख रहे हैं, बिना किसी मेहनत के सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ जाएंगी। तो ये एन सी ई आर टी ओरिएंटेड होगा, मतलब आप upsc से लेकर एसएससी किसी भी एग्ज़ाम के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। Thank you. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे प्लेलिस्ट में जरूर जाइएगा, बहुत सारे एनिमेटेड वीडियो मैंने बनाए हुए हैं, आपकी तैयारी exam की बहुत अच्छी हो जाएगी। और क्लास नोट्स लेना ना भूलें। Thank you.